प्रेंड आज में लेके आई हूँ बहुत ही हेल्डी पराठे तो ये मूली के पराठे हैं बहुत ही बढ़िया बना है जिसको मूली के पराठे बनाने में दिक्कत होती है अब उनको दिक्कत नहीं होगी इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा और अच्छे से फॉलो करिए इस प्रभाया ओने कई तैसित नहीं हैं अब आप देख लुग है कितना सारह आप बाड़ा हुवा है नेक रभाया वीडियो को लाइक करिएगा कमेंट करके बताईएगा कि आपको ये कैसा लगा और चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा ताकि हम आपके लिए इसी तरह आसान और हेल्दी रेसिपी लेके आए नोटिफिकेशन अन कर लेंगे तो आपके पास हर वीडियो मेरी जाएगी तो आप सस्क्राइब जरूर कर लीजेगा चैनल को ताकि आपको बहुत ही आसान रेसिपी और जटपट बनने वाली कम चीजों में आपको इस वीडियो पे मिलेगी तो वीडियो में बने रहिएगा वीडियो को इसकीप मत करिएगा पूरा देखेंगे तभी आप समझ पाओगे कि ये कैसे बना है तो चलिए देखते हैं कैसे बना है ये मूली के पराठे और एकदम परफेक्ट पराठा है बिल्कुल फटा नहीं है बिल्कुल तूटा नहीं है आपको यकीन नहीं होगा आप दूसरे पराठे को भी देख सकते हो मतलब एकदम ये बढ़िया से है बढ़ियां से फूल के आता है आप देख सकते हो तो इस पराठे को आप जरूर बनाईएगा और ये सबसे में बात है इसमें देखिए किता सारा भरा पड़ा है देख लो आप एकदम भर के आया इसमें मूली और ये खाने में बहुत ही स्वाद लगेगा तो चलिए देखते ह कैसे बनता है राम राम दोस्तों कैसे हो आप सब उमीद है सब अच्छे होंगे तो आज में बनाने जा रही हूं बहुत ही हल्दी पराठे वह भी मूली के और बिना मसाले के तो इधर मैंने दो कटोरी आटे को छान ली हूं और एक चमच आजवाइन ले ली हूं इसको हम अ डाल दूंगी घी आप चाहे तो घी डाल सकते हो चाहे तो आप इसे इसकी भी कर सकते हो लेकिन घी डालने से पराठे बहुत ही अच्छे होते हैं तो अम इसको हम अच्छे से भी नहीं होगा और बहुत ही से हम नरब भी नहीं करेंगे तो यह बहुत बढ़ी आठा मेरा गुत के तयार हो गया है अब देख सकते हो अब इसको हम ढखके दस मिनट के लिए छोड़ देंगे रेश्ट के लिए और यह आठे अच्छे से सेट हो जाएंगे इधर मैंने मूली को ले लिया है यह 500 गराम मूली हैं तो इन मूली को मैं अच्छे से धोके और जो इसके उपर रेशे होते हैं उनको भी हम निकाल दिये हैं तो एक दिम इसको अच्छे से क्लीन कर लिये थे अब इसको हम कद्दू कस करेंगे तो मेरे पास कद्दू कस इस तरीके का है तो इसमें तीन साइज है कद्दू कस करने का तो आप मीडियम से ही कद्दू कस करिएगा क्योंकि देखे आप जैसे इस बड़े वाले से अगर कद्दू कस करोगे तो पराठे आपके भटेंगे अच्छे नहीं बनेंगे इस इसको कद्दू कस किया जाता है इसे पराटे बहुत ही अच्छे बनते हैं तो हम वो सारे मूली को इसी तरीके से घिस लेंगे इस पर अच्छे से घिस भी जाते हैं और यह बहुत मोटे नहीं रहते हैं तो इस तरीके से हम सारे मूली को घिस लिये हैं अब देख सकते हो और ये पूरा अच्छे से बढ़ियां हो गया अब इसको हम साइड में रख देंगे और इधर मैं चार-पांच हरी मिर्च ले ली हूँ और थोड़ी सी धनिया की पत्ते तो धनिया के पत्ते को भी मैंने धोके अच्छे से साप पर लिया था इसको सुखा भी लिये थे इसमें पानी नहीं था मैं पहले ही इसको धोके रख दे थी तो अब इसको हम बहुत ही बारिक-बारी काटेंगे मोटा नहीं काटना है तो हम धनिया को बहुत बारिक-बारी काट रहे हैं तो इसी तरीके से हम बारिक बारिक इसे काट लेंगे और हरी मिर्च को हम इस तरीके से काटेंगे इस तरीके से चीरा लगा देंगे सारे मिर्च में बीच से और उसके बाद फिर हम इसे काटेंगे इससे भी पराठे फटते नहीं हैं तो अब मिर्च को भी हम बहुत ही बारिक काटेंगे, इसको भी मोटा नहीं काटना है, इसको भी बहुत बारिक-बारिक हम इसे काट ले रहे हैं, और मिर्च भी मेरा कटके तयार हो गया है, देख सकते हो आप, और धनिया भी कट गया है, तब इनको हम साइड में रखेंगे, और ये मूली को मैंने पांच मिनुट ऐसे रेष्ट पर रख दिया था कद्दू कस करके, अब इसको हम एक कॉटन के कपड़े में, ये कॉटन का रुमाल है, तो इस कॉटन का ही आप कपड़ा लीजेगा, तो जादे बैटर रहेगा, अब हम इसी में ये सारे मूली जो कद्दू कस हुआ है, इसको इसी कपड़े में और इसको हम अच्छे से निचोड़ेंगे, इसमें पानी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपके पराठे फट सकते हैं, तो इसको बहुत ही अच्छे से निचोड़ना है, जितना इसमें से पानी निकल सके उतना आप इसे निकाल दीज़ेगा, इस तरीके से इसे निचोड़ निकाल दे रहे हैं कबड़े में से इसको अच्छे से निचोड़ना पड़ता है अब यह देखे बिल्कुल सूखा हो गया है इसमें पानी बिल्कुल नहीं है तो इस तरीके से में इसे खोल के फैला लेंगे अब इसे में मैं एक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और कटा हुआ धनिया अब इनको हम अच्छे से मिला लेंगे सारे मूली में ताकि एक बराबर से सारे में मिल जाएए इसमें मसाला बिल्कुल नहीं पड़ता है यह बिना मसाले का बहुत हेल्दी बनता है अब इसको हम थाले में इस तरह लगा देंगे और हमने एक चम्मच नमक ले लिया है और इधर आटा मेरा अच्छे से सेट हो गया है अब देख सकते हो तो मैंने इसको एक बार और इस तरीके से मल मसल दिया था अब मैं इधर तबा रख दी हूं गरम होने के लिए गैस पर और मैं आटे को छोटे छोटे ऐसे पेड़े तोड़ ले रही हूं इनकी लोई बनाने के लिए तो इस तरीके से बहुत बड़ा बड़ा हमने नहीं लिया है जैसे नॉर्मल हम रोटी बनाते हैं उसी साइज का हमने पेड़ा तोड़ा है तो आप इस तरह से गेहूं का आटा और इस तरीके से बीच में थोड़ा सा गड़ा करके इसका और हम तो जादे जादे इसमें भरे हैं मूली को आप जिस हिसाब से भरना चाहते हो बर सकते हो और चुटकी से इसमें नमक डालेंगे जादे नमक नहीं डालना है और नमक पहले से भी नहीं मिला के रखना है अग तरीके से मिसको इसमें फिल कर देंगे और अब इसे बेल देंगे यह बहुत ही अराम से बेल जाएगा क्योंकि हम नमक तुरंत डाले हैं और तुरंत इसको बेल के तending हो गप अगर्म हो गया था अमने इस पर पराठे रख दिये और दूसरी भी पराठे को हम बेल ले रहे हैं, इधर मेरा पराठे एक तरफ से गया था, तो मैं इस पर घी लगा रही हूँ, आप चाय रिफाइन ओल में भी बना सकते हो, तो हम इसको अच्छे से एक तरफ लगा के पलट के दूसरे तरफ भी अच्छे से लगा लेंगे घी क और इसको हलका हलका इस तरीके से दबा दबा के देख लेंगे ये बिलकुल फूल जाएगी अभी देख लेना आप ये पराठे अच्छे से फूल जाएंगे, देख लिजे ये पराठे पूलने लगे हैं, तो आप इस तरीके से बनाएंगे तो जरूर ये फूलेगा, देख ये पराठे हमारे फूल गए हैं देख सकते हो आप तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो एकदम पर्फेक्ट आपके पराठे बन के आएंगे और इसी तरीके से हम सारे पराठे बना लेंगे तो अब इसे हम निकाल ले रहे हैं फ्लेट में इदर मेरे सारे पराठे बन गयते तो मैंने इदर फ्लेट लगा लिया है इसमें मैंने दही और धनियाकी चटनी के साथ इसे सर्व किया है तो आप इसी तरीके से इस पराठे को बनागा बहुत ही आसान है जटपड बन जाएगा और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिएगा कमेंट करके बताएगा आपको कैसा लगा और आप इसे जरूर ट्राइ करिएगा एक बर बना के यह बहुत ही आसान है और जिस तरीके से हमने आपको बताया है अगर आप इसी तरीके से इसको बनाओगे तो बिल्कुल आपके पराठे फटेंगे नहीं और बढ़ियां से देख लो किती सारे इसमें हमने मूली के स्टफ बाइ